हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम 2025 में होने वाले cbse class 10th board examination के लिए हिंदी ए का बिल्कुल ऑफिशियल पेपर को देखने वाले हैं। तुम्हारी ये जो 2025 की बोर्ड परीक्षा होगी ना, इसमें हिंदी ए का जो तुम्हारा पेपर रहेगा वो सेम इसी के अकॉर्डिंग ही रहेगा, क्योंकि ये cbse ने भाई तुम्हें ऑफिशियली दी हुई है, तो इसकी तैयारी करना तुम्हारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं बता दूं कि तुम्हारी हिंदी ए की जो पैटर्न है ना, वो कम्प्लीटली अब cbse ने चेंज कर दी है। पहले का पैटर्न थोड़ा इजी था, लेकिन अब जो तुम्हारा पैटर्न किया है वो थोड़ा सा हार्ड कर दिया है। खास करके अगर हम ग्रामर की पोर्शंस की बात करें तो ग्रामर में पहले सारे क्वेश्चंस ना एमसीक्यू में आते थे, जिससे बच्चे ईजिली कर लेते थे, लेकिन अब एमसीक्यू में क्वेश्चंस नहीं आएगा ग्रामर में, जो कि ये सबसे बड़ा चेंज है। ठीक है, तो मैं पहले तुमको यहाँ पे कुछ सामान्य निर्देश दिए हुए हैं, इसके बारे में थोड़ा सा बता लेता हूँ, तब तो तुम्हें समझ में आएगा ना कि हिंदी का पेपर हमारा 2025 बोर्ड परीक्षा का कैसा रहेगा, है ना। इसके बाद फिर मैं तुमको यहाँ पे क्वेश्चंस दिखाने वाला हूँ। और हाँ, हिंदी का ही नहीं बल्कि मैंने बाकी सब्जेक्ट्स के भी यहाँ पे जो तुम्हारी ऑफिशियल पेपर है, चाहे वो इंग्लिश का हो, साइंस का हो, बेसिक मैथ्स हो, स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स हो, सबकी वीडियो हम ऑलरेडी बना चुके हैं। सोशल साइंस का या फिर जो भी सब्जेक्ट के और छूटे हुए होंगे तो उसकी भी पेपर की एनालिसिस मैं तुम्हें जल्दी बताऊँगा। इसमें मैंने तुमको समझाया हुआ है कि तुम्हें तुम्हारी जो 2025 की बोर्ड परीक्षा, इसमें इंग्लिश का पेपर कैसा रहेगा या साइंस का पेपर कैसा रहेगा, कितने क्वेश्चंस रहेंगे, लेवल क्या रहेगा, आसान रहेगा या हार्ड रहेगा, इन सब के बारे में तुमको यहाँ पे समझाया हुआ है। इसकी सॉल्यूशंस हमने नहीं करवाई है, मैं तुमको पहले ही बता देता हूँ। ठीक है, अगर तुमको देखना है कि क्वेश्चन कैसा रहेगा तो जाके देख लेना, लेटेस्ट वीडियोज़ में तुमको मिल जाएगा। ठीक है, इसकी सॉल्यूशन जल्द ही मैं अपने चैनल पे अपलोड करूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लेना। ठीक है, हालांकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कंप्लीट सॉल्यूशंस हमने करवा दिया है। ठीक है, इसका कंप्लीट सॉल्यूशंस हमने करवा दिया है, तो इसके सॉल्यूशंस को देखना होगा जाके देख सकते हो। एंड यहाँ पे इन सब का हमने पेपर एनालिसिस करके तुम्हें बताया हुआ है। ओके, तो चलो आते हैं हम यहाँ पे तुम्हारी हिंदी ए की पेपर कैसे रहेगी 2025 बोर्ड परीक्षा की। पहले मैं तुमको इसके बारे में बताता हूँ। देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये कि तुम्हारा हिंदी ए का जो पेपर रहेगा 2025 बोर्ड परीक्षा का, इसमें 15 प्रश्न टोटल रहेंगे, कुल प्रश्न 15 रहेंगे, 4 सेक्शंस में डिवाइड रहेगा। खंड क में 2 प्रश्न रहेंगे, जिसमें उप प्रश्नों की संख्या 10 होगी। इसमें 2 पैसेज रहेगा, एक गद्यांश रहेगा और एक काव्यांश रहेगा। खंड ख में टोटल 4 प्रश्न रहेंगे एंड इसमें उप प्रश्नों की संख्या 20 होगी, यानी 5-5 करके क्वेश्चन रहेगा। एंड ये तुम्हारा ग्रामर वाला पोर्शन है, मतलब हिंदी व्याकरण का पोर्शन यही वाला है। ठीक है, 20 में से तुम्हें कोई भी 16 प्रश्नों के उत्तर करने हैं और ये अब एमसीक्यू में नहीं रहेगा, जो कि पहले ये एमसीक्यू में था। खंड ग जो तुम्हारा रहेगा, इसमें 5 प्रश्न रहेंगे, जिसमें से उप प्रश्नों की संख्या 20 रहेगी, यानी कि सभी में 4-4 प्रश्न करके रहेंगे। खंड घ में 4 प्रश्न रहेगा एंड सभी प्रश्नों के साथ उनके विकल्प भी दिया हुआ रहेगा, ठीक है। तो ये तुम्हारा सबसे पहले कुछ सामान्य निर्देश था जो कि मैंने तुम्हें बताया कि तुम्हारा 2025 पेपर कैसा रहेगा, ठीक है, कितने खंड में रहेंगे या कैसा कैसा रहने वाला है। अब मैं तुमको यहाँ पे क्वेश्चंस बताता हूँ। देखो देखो मैं यहाँ पे तुमको अभी डिटेल में सॉल्यूशन नहीं करवा रहा हूँ, सॉल्यूशन मैं तुमको यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, मैं तुमको बस ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि पेपर तुम्हारा आसान रहे या ईजी हार्ड है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि पेपर पहले से थोड़ा सा हाई लेवल का ये किया गया है। कैसे? देखो सबसे पहली चीज़ यहाँ खंड क में जो तुम्हारा गद्यांश रहेगा, तो यार पहले क्या था कि गद्यांश के आंसर्स हमें गद्यांश से पढ़ के लिखने होते थे, तो उसमें बच्चों को फुल मार्क्स मिल जा-, जाता था। लेकिन अब भाई देख रहे हो असर्शन रीजन में क्वेश्चन कर दिया है। तो असर्शन रीजन के क्वेश्चंस को पहले पढ़ो, ध्यान से समझो, फिर बताओ कि इसमें से कौन सा कथन सही होगा। तो ये थोड़ा सा ना डिफ़िकल्ट ज़रूर किया हुआ है। हालांकि इसकी सॉल्यूशंस हम जल्द ही करवाएंगे। अभी मैं सॉल्यूशंस इस वजह से नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि अभी तुमने सारे चैप्टर को ख़त्म नहीं किया है, तो तुम्हें समझ में भी हो सकता है नहीं आए, ठीक है। बा-, बाकी जल्द ही सॉल्यूशन आ जाएगी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना, जल्द ही सॉल्यूशन सारे सब्जेक्ट का तुमको इस चैनल पे मिल जाएगा। यहाँ पर भी देख लो, चार स्टेटमेंट दिए हैं, कौन कौन सा स्टेटमेंट सही है ये तुमको पता करना है। तो ये भाई थोड़ा सा मुश्किल होता है, ठीक है, इसको बनाना थोड़ा सा ना दिक्कत करता है। हाँ, इस तरह के भी क्वेश्चन दिक्कत करेंगे। अगर डायरेक्टली इस तरह से क्वेश्चन पूछ देता है ना, तो हम पैसे से कोई भी जो इससे रिलेटेड वर्ड्स होता है या सेंटेंस होता है उसको लिख देते हैं तो हमें नंबर मिल जाता है। तो इसमें से दो दो चार नंबर लाना हमारे लिए इजी होगा, ठीक है, ये इजी होगा। बट ऊपर के ये सब में से चार में से एक ऑप्शन सही चूज़ करना ये हमारे लिए थोड़ा सा ना डिफ़िकल्ट होता है। तो ये दोनों इजी है, बाकी ऊपर वाला थोड़ा सा तुम्हारे लिए हाई हो सकता है। इसके बाद काव्यांश का यहाँ पे तुम क्वेश्चन को देख लो, काव्यांश पहले एक दिया हुआ रहेगा, इसके क्वेश्चंस यहाँ पे ये भी जो रहेगा इसमें भी तुम्हें ऑप्शन मिलेंगे, चार में से कोई एक टिक करना है, इसमें से भी चार में एक टिक करना है तुमको, पहले कुछ स्टेटमेंट दिया है कौन कौन सा सही है उसके अनुसार तुमको यहाँ पे टिक करना है। ये भी तुम्हारा असर्शन रीजन में क्वेश्चन रहेगा एंड दो दो करके दो क्वेश्चन, दो दो मार्क्स करके दो क्वेश्चन इस तरह से रहेगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा बना बना के तुमको अपने से लिखना पड़ेगा क्योंकि काव्यांश का क्वेश्चन है भाई, तो थोड़ा सा पहले काव्यांश को समझना है फिर उसके अनुसार हमें लिखना है। अब जो सबसे बड़ा चेंज किया है देख लो, तुम्हारा व्याकरण का पोर्शन से, जाने जैसे कि मैंने तुमको बोला था, खंड खा तुम्हारा व्याकरण पोर्शन से है एंड इसमें सिलेबस भी काफ़ी सारे अब चेंज किए गए हैं। पहले क्या था कि जैसे इस तरह से क्वेश्चन दिया हुआ रहता था एंड सरल वाक्य में बदलने के लिए चार ऑप्शन रहता था, अब ऑप्शन ही नहीं है, तो तुमको खुद से इसको सरल वाक्य में बदलना है। कैसे हम इसको सरल वाक्य में बदलेंगे, तो तुमको मैं पूरा व्याकरण का जो रूल है ना मैं इस चैनल पे तुमको बताऊंगा। ये जो तुम्हारी रोशन राज क्लासेस, ये जो मेरी एक दूसरी चैनल है, इसमें मैं इंग्लिश ग्रामर और हिंदी ग्रामर दोनों का बहुत ही अच्छे से समझाने वाला हूँ। तो इसमें सारे कंटेंट तुमको इंग्लिश ग्रामर और हिंदी ग्रामर के मिलेंगे। तो चैनल को अभी तक तुमने अगर सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ज़रूर कर लेना। इस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे और कमेंट में मैं पिन कर दे रहा हूँ, ठीक है। इन सब का तुमको जितना भी अभी तुम्हारा ग्रामर का पोर्शन है ना, चाहे इंग्लिश का ग्रामर हो या हिंदी ग्रामर हो, सारा तुमको वहाँ पे अच्छे से रूल सिखाया जाएगा। ओके, तो ग्रामर में तुमको क्या क्या पढ़ना है, सरल मतलब वाक्य पढ़ना है। इसके बाद वाच्य से क्वेश्चन रहेगा, देखो वाक्य का सारा क्वेश्चन हो गया, फिर वाच्य से क्वेश्चन रहेगा, फिर इसके बाद पद परिचय करने आएगा एंड अलंकार से क्वेश्चन रहेगा। अब अलंकार में भी पहले कुछ अलग था, अब तुमको कुछ अलग पढ़ना है, तो यार चेंज तो हुआ है, बहुत सारे चेंजेस हिंदी में किए हैं, खास करके ग्रामर के पोर्शन से। अब तुम्हारी हिंदी पाठ्य पुस्तक से जो खंड ग रहेगा, तुम्हारी हिंदी पाठ्य पुस्तक से क्वेश्चन रहेगा। सबसे पहले तुम्हें एक इस तरह से एक गद्यांश दिया हुआ रहेगा तुम्हारी हिंदी पाठ्य पुस्तक से, एंड इसके सारे क्वेश्चन तुम्हारे मल्टीपल चॉइस में रहेंगे, तो ये तुम्हारे लिए थोड़ा सा इजी है पहले के कंपैरिजन में, ठीक है। तो ये तुम कर लोगे। इसी प्रकार से यहाँ पे गद्य पाठों के आधार पे तुमको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इसके आंसर्स लिखने हैं। तो हिंदी पाठ्य पुस्तक के थोड़ा सा स्टोरी को पढ़ लेना, जो जो कहानी है, ताकि आंसर्स को तुम इसके कर पाओ। इसके बाद जो काव्यांश तुम्हारा रहेगा, काव्यांश सारे हिंदी किताब से तुम समझ लेना। हालांकि इसके काव्यांश में भी तुमको सारे काव्यांश के जो क्वेश्चंस हैं उसके नीचे ऑप्शंस मिल जाएंगे, कुछ असर्शन रीजन में भी क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे असर्शन रीजन में क्वेश्चन दिया हुआ है। बाकी इसमें सारे क्वेश्चन देखो मल्टीपल चॉइस में है, तो आ, हिंदी के में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर दिया है और ग्रामर से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हटा दिया है, ये एक बड़ा चेंज है। इसके बाद यहाँ से देखो कुछ कविताओं के आधार पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इन क्वेश्चन के आंसर करने हैं, है ना। हालांकि चार क्वेश्चन है, चार में से कोई तीन ही तुमको करना है, सारे नहीं करना है। फिर तुम्हारी हिंदी पाठ्य पुस्तक से भी कुछ क्वेश्चन और फिर यहाँ पे दिया गया है फोर फोर मार्क्स वाला, तो इसके क्वेश्चन देख लो किस तरह क्वेश्चन तुम्हारा पूछा गया है। क्वेश्चन ठीक है भाई, क्वेश्चन उतना हाई लेवल का नहीं दिया गया है। अगर तुम्हें चैप्टर समझी है, अगर तुमने एक बार भी पढ़ा हुआ है ना, तो क्वेश्चन को कर लोगे, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद जो तुम्हारा रचनात्मक लेखन है, तो इसमें तो सबसे पहले क्या आएगा, एक अनुच्छेद लिखने के लिए आएगा। इस तरह से क ख ग करके तीन टॉपिक रहेगा, तीनों टॉपिक में से किसी भी एक टॉपिक पे तुम्हें अनुच्छेद लिखना होता है, ठीक है। हालांकि इसमें पॉइंट भी दिए हुए हैं, तो इन पॉइंट को चुनकर अपने अनुसार ऐसे लिख सकते हो, यानी अनुच्छेद लिख सकते हो। इसके बाद एक पत्र आता है लिखने के लिए, पत्र के साथ साथ यहाँ पे एक दूसरा भी पत्र है, ठीक है। दो तरह का पत्र आता है, दोनों में से जो तुमको इजी लगेगा उस पत्र को लिख सकते हो।
फिर एक स्ववृत्त लेखन या फिर ईमेल, स्ववृत्त तैयार करना या फिर ईमेल लिखने के लिए आता है, दोनों में से कोई भी एक तुम बना सकते हो, ठीक है। आता होगा तुम्हें स्ववृत्त लेखन या फिर ईमेल लेखन, नहीं आएगा तो कमेंट करना, ऑलरेडी मैंने सिखाई हुई है, डिस्क्रिप्शन पे मैं लिंक दे दूंगा, या फिर यार करंटली मैं अभी तुम्हें एक बार और समझा दूंगा, ठीक है। ऑलरेडी इसमें बहुत सारी वीडियोज़ हम बना चुके हैं स्ववृत्त लेखन और ईमेल लेखन को लेकर। एंड फिर लास्ट में तुमको एक विज्ञापन तैयार करने के लिए रहता है या फिर एक बधाई संदेश, बधाई पत्र या फिर संदेश पत्र लिखने के लिए आता है, ठीक है। तो ये सब सारे क्वेश्चन तुम्हारे 2025 बोर्ड परीक्षा में आने वाले हैं। तो चलो आज के लिए इतना ही। मैंने तुम्हें यहाँ सारा क्वेश्चन पेपर दिखाया हुआ है, समझा भी दिया है पेपर कैसा आएगा। अगर पेपर कुल मिला के अगर हम बात करें एनालिसिस का कि पेपर कैसा रहेगा 2025 बोर्ड 25 बोर्ड परीक्षा का, तो यार ये पहले से थोड़ी सी तो हाई रहेगी, खास करके ग्रामर के पोर्शन से, बाकी हिंदी पाठ्य पुस्तक से क्वेश्चन तुम्हारे इजी पूछे जाएंगे, ठीक है। तो बट टेंशन मत लो, इसकी भी तुम्हें अच्छी से तैयारी करवाई जाएगी हमारे चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखे रहना। मिलते हैं दूसरे वीडियोज़ में। Thank you, bye bye.